हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPL 2022 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, जो कि काफ़ी शानदार मुकाबला खेला जाने वाला है Punjab Kings versus Gujarat Titans के बीच में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे ओनली ग्रैंड लीग टीम के बारे में, ग्रैंड लीग टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। फ्रेंड्स, अगर आप फैंटेसी में खेल रहे हो तो आपको किस तरह से ग्रैंड लीग की टीम बनानी चाहिए, किस तरह से आपको कॉम्बिनेशन बनाना चाहिए, कौन से आपके वाइस कैप्टन होने चाहिए, और फ्रेंड्स बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिएगा। जैसे कि मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट हो गए, मनी गुरुजी रिस्क है तो इश्क वाले फैक्ट हो गए, प्लेयर बैटल हो गई, प्लेयर परफॉर्मेंस हो गए, मतलब बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो हमारा टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से लगभग अड़तीस हज़ार यूजर हमारे साथ टेलीग्राम पर जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए। लेकिन लिंक जो दी गई है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्टेट्स के बारे में, मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, जो बड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है वो आ रही है जॉनी बेयरस्टो को लेकर कि इस मैच में अवेलेबल है सिलेक्शन के लिए। जाहिर सी बात है, जब इतना बड़ा प्लेयर अवेलेबल है सिलेक्शन के लिए तो वो खेलेगा ही। अगर खेलेगा तो किसकी जगह खेलेगा, या तो खेलेगा ओडेन स्मिथ की जगह या फिर खेलेगा भानुका राजापक्षा की जगह, दोनों में से किसी एक की जगह खेल सकता है। अगर टीम गेंदबाज बढ़ाना चाहेगी तो ओडेन स्मिथ को खेला सकती है, टीम बल्लेबाज बढ़ाना चाहेगी तो जॉनी बेयरस्टो मतलब जॉनी बेयरस्टो को खेला सकती है, ओडेन स्मिथ को बाहर बिठा सकती है। तो इस तरह से आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। बात करें टीम परफॉर्मेंस के बारे में तो टीम परफॉर्मेंस भी आप देख लीजिए, पंजाब किंग्स की टीम ने अभी तक इस सीजन में तीन मुकाबले खेले, दो जीते हैं और एक हारे। वहीं पर गुजरात की टीम ने दो मुकाबले खेले हैं, दोनों के दोनों मुकाबले अपने नाम की। फिर आप देखो in the team of Gujarat Titans, Gujarat Titan की टीम में मैथ्यू वेड लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, डेविड मिलर भी लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है और राहुल तेवतिया भी लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है। तो इनके सामने राइट आर्म ऑफ स्पिनर होंगे, वो होंगे लिविंग स्टोन। लास्ट मैच में भी शायद इन्होंने तीन ओवर गेंदबाजी की थी, तो इस मैच में भी तीन से चार ओवर गेंदबाजी करते हुए आपको नजर आ सकते हैं। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस बन सकते हैं लिविंग स्टोन, इस बात को भी आपको ध्यान में रखकर चलना है। फिर हम बात करें शुभमन गिल है, शुभमन गिल पंजाब के सामने जब भी खेलते हैं आठ मैच में दो सौ पच्चीस रन बनाकर आ रहे हैं, वो भी सैंतीस की एवरेज से। वहीं पर राशिद खान किसी भी टूर्नामेंट का तीसरा मुकाबला खेलते हैं, उसमें एवरेज दो विकेट निकालते हैं। ये यहाँ पर दोनों ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो ग्रैंड लीग में दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बना दीजिएगा। फिर हम बात करें मयंक अग्रवाल का रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है इस ग्राउंड पर, ओनली सात का एवरेज है मयंक अग्रवाल का। फिर शिखर धवन की अगर बात करूँ तो इस ग्राउंड पर आप देखोगे छः मैच में दो सौ तीस रन बनाकर आ रहे हैं, वो भी अड़तीस की एवरेज से। अब बात करें हार्दिक पांड्या की, अब हार्दिक पंड्या पर फ्रेंड्स वैसे तो रिकॉर्ड कुछ और बोल रहा है, लेकिन रिसेंटली मैच में ये गेंदबाजी भी कर रहे हैं। रिकॉर्ड आप देखोगे जब भी ये पंजाब के सामने खेलते हैं ग्यारह मुकाबलों में दो सौ दस रन बनाकर आ रहे हैं तीस की एवरेज से, तो एवरेज तो अच्छी है लेकिन विकेट ओनली तीन लिए, लेकिन रिसेंटली मैचों में गेंदबाजी भी कर रहे हैं तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस यहाँ पर हार्दिक पंड्या भी बन जाते हैं। फिर हम बात करें थोड़े से रिस्की प्लेयर के बारे में, हालांकि रिस्की तो नहीं है, बड़े प्लेयर है, लेकिन फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चल रही है। हालांकि राहुल चार बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इस सीजन में। अगर राहुल चार की बात करूँ तो इस ग्राउंड पर एक मैच में तीन विकेट इन्होंने निकाले। वहीं पर पंजाब किंग के सामने राशिद खान ने दस मैच में अठारह विकेट निकाले, तो एक टीम में दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बना दीजिएगा। अब बात कर लेते हैं प्लेयर बैटल के बारे में, तो भैया प्लेयर बैटल आप देख लीजिए, शिखर धवन जब भी खेलते हैं राशिद खान की गेंदों को, टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है पैंतीस गेंदें खेली है शिखर धवन ने, राशिद खान की चौंतीस रन बनाए हैं और लेकिन तीन बार ये आउट हो चुके, तो काफ़ी अच्छा ये प्लेयर बैटल देखने को हमें मिल सकता है। वहीं पर हम बात करें लोकी फर्ग्यूसन की, जब भी शिखर धवन को गेंदबाजी करते हैं सोलह गेंदों पर सत्रह रन दिए और एक बार ये भी भाई साहब इनको आउट कर चुके हैं। फिर मयंक अग्रवाल तेईस गेंदों पर तेईस रन, राशिद खान की गेंदों पर तेईस बॉलों पर तेईस रन बनाए हैं और एक बार आउट हुए हैं। वहीं पर जो रिकॉर्ड देखने को मिलता है लिविंग स्टोन का, आप देखोगे राशिद खान की गेंदों पर छियालीस बॉल पर सत्तर रन बहुत ज़्यादा अच्छे बनाए हैं, लेकिन तीन बार इन भाई साहब को भी राशिद खान आउट कर चुके हैं। अब बात करेंगे मैथ्यू वेड की, जो कि टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज है, इक्कीस गेंदों पर रबाडा की इक्कीस गेंदों पर चौंतीस रन बनाए हैं, लेकिन तीन बार आउट हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं रबाडा एक बार फिर से इन्हें चलता कर सकते हैं जल्दी ही, इस बात को भी आपको ध्यान में रख कर चलना है। फिर फ्रेंड्स अब बात करें यहाँ से शुभमन गिल की, तो भैया शुभमन गिल के सामने जब रबाडा होते हैं तेज़ गेंदे खेलिए ओनली बारह रन बनाए और एक बार ये आउट हो चुके, तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं शुभमन गिल रबाडा के सामने। वहीं पर हार्दिक पांड्या की अगर बात करूं तो हार्दिक पांड्या ने सत्रह गेंदों पर ओनली नौ नौ रन बनाए हैं रबाडा की और दो बार ये आउट हो चुके, तो कहीं ना कहीं रबाडा आज भारी पड़ सकते हो, तो रबाडा को जरूर से कैप्टन वाइस कैप्टन कर दीजिएगा अपनी ग्रैंड लीग टीम में। वहीं पर हार्दिक पांड्या का आप देखोगे अर्शदीप सिंह की गेंदों पर आठ बॉलों पर ओनली चार रन और एक बार ये आउट हो चुके हैं, तो इस बात को अभी आपको नोट कर कर चलना है। अब फ्रेंड्स पिच रिपोर्ट की मैं बात करूं उससे पहले आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। पिच रिपोर्ट वैसे तो आप पूरी तरह से बल्लेबाजी इसको विकेट हमें देखने को मिलता है, आप देखोगे रिकॉर्ड भी यही बोलता है। चौदह मैच यहाँ पर हुए, उसमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने सात मुकाबले जीते हैं, बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने भी सात मुकाबले जीते। तो टॉस का कोई ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं, लेकिन फ्रेंड्स जो रात के मुकाबले होते हैं एक ट्रेंड सा बन चुका है टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का। फिर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ अस्सी का जो क्लियरली दर्शा रहा है बल्लेबाजी अनुकूल विकेट को, हाईएस्ट दो सौ बारह बना है, लोवेस्ट एक सौ पंद्रह का यहाँ पर बना है। अब फ्रेंड्स स्कोरिंग पैटर्न थोड़ा सा मुझे लग रहा है ऑटो करेक्ट हो गया, तो यहाँ पर मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है चेंज हो गया। बात कर लेते हैं आईपीएल रिसेंट गेम्स की, तो इस ग्राउंड पर आप देखोगे एक सौ सत्तर एक सौ उनासी रन बनाए, मतलब डेढ़ सौ से ऊपर का स्कोर है। दो सौ दस, दो सौ ग्यारह, ये भी डेढ़ सौ से ऊपर का स्कोर है, मतलब एक सौ सत्तर का ऊपर का स्कोर है दोनों मैचों में। फिर यहाँ पर आप देखोगे एक सौ अस्सी, ये भी एक सौ सत्तर के ऊपर है, लेकिन एक सौ छब्बीस पे आउट कर दिया था, वो अलग मैटर करता है। फिर आप देखोगे ओवरऑल बाकी इन चीज़ों का कोई फर्क पड़ता नहीं, तो मैं मान के चल सकता हूँ एक सौ सत्तर रन प्लस स्कोर हमें इस मैच में देखने को मिल सकता है। बात कर ले दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो पंजाब किंग्स से हम देखेंगे मयंक अग्रवाल, शिखर धवन, जॉनी बेयरस्टो। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि जॉनी बेयरस्टो, भानुका राजापक्षा, इन दोनों या ओडेन स्मिथ, इन तीन में से कोई दो खेलेंगे, इन तीन में से कोई दो खेलेंगे। पॉसिबिलिटी अगर टीम टीम गेंदबाज बढ़ाना चाहेगी तो भानुका राजापक्षा बाहर बैठ सकते हैं, लेकिन अगर टीम बल्लेबाज बढ़ाना चाहेगी तो जॉनी बेयरस्टो और भानुका राजापक्षा दोनों खेल सकते हैं, दोनों ओवरसीज प्लेयर है, तो इन तीन में से कोई दो खेलेगा। फिर आप देखोगे लिविंग स्टोन है, जितेश शर्मा, शाहरुख खान, वैभव अरोरा लास्ट में दो विकेट लेकर गए थे। फिर रबाडा, अर्शदीप सिंह और राहुल चाहर बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं अपनी टीम के लिए, तो कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बना दीजिएगा ग्रैंड लीग में। अब लास्ट मैच की गेंदबाजी की अगर मैं बात करूं तो आप देखोगे वैभव अरोरा ने चार ओवर में इक्कीस रन देकर दो विकेट लिए थे।
रबाडा ने तीन ओवर में अट्ठाईस रन देकर एक विकेट, अर्शदीप सिंह ने दो ओवर में तेरह रन देकर एक विकेट, ओडेन स्मिथ ने दो ओवर में चौदह रन देकर एक विकेट, राहुल चाहर ने चार ओवर में पच्चीस रन देकर तीन विकेट और वहीं पर लिविंगस्टोन ने तीन ओवर में पच्चीस रन देकर दो विकेट। तो काफ़ी अच्छी गेंदबाजी इस टीम की हमें नजर आती है। बात कर ले गुजरात टीम से, तो भैया गुजरात टीम से भी आप देख सकते हो शुभमन गिल लास्ट मैच में कमाल का खेले थे, 84 रन की पारी। फिर मैथ्यू वेड कोई अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आ रही। फिर विजय शंकर भी पूरी तरह से फ्लॉप चल रहे हैं। हार्दिक पंड्या ने अच्छा काम किया लेकिन बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर पाए। फिर डेविड मिलर ठीक ठाक खेल रहे हैं, राहुल तेवतिया हैं, अभिनव मनोहर बल्लेबाजी क्रम बहुत ज़्यादा नीचे रहता है। फिर राशिद खान, लोकी फर्ग्यूसन, वरुण आरन और मोहम्मद शमी। अब इस टीम की आप बल्लेबाजी देखोगे तो इतनी ज़्यादा मजबूती नजर नहीं आती जितनी कि इनकी गेंदबाजी है राशिद खान, लोकी फर्ग्यूसन और मोहम्मद शमी की। अब आप इनकी लास्ट मैच की गेंदबाजी देख लीजिए, जिससे आइडिया हो जाएगा किस तरह की गेंदबाजी रह रही है। मोहम्मद शमी ने लास्ट मुकाबले में दो विकेट लिए थे, लोकी फर्ग्यूसन ने तीन विकेट लिए, लोकी फर्ग्यूसन ने चार विकेट लिए थे और राशिद खान ने एक विकेट लिया था। तीनों ही मेन गेंदबाजों को विकेट मिले थे, लेकिन हार्दिक पंड्या ने पूरे चार ओवर किया था और एक विकेट इनको भी मिला था और बल्लेबाजी से भी ये कंट्रीब्यूट करते तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस ये बन सकते हैं। फिर वरुण आरोन ओनली एक ओवर गेंदबाजी की, विजय शंकर ने ओनली एक ओवर गेंदबाजी की, वहीं पर राहुल तेवतिया ने दो ओवर गेंदबाजी की थी। तो ये थी लास्ट मैच की दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन और उनकी गेंदबाजी। अब फ्रेंड देख लेते हैं क्या रहेंगे हमारे ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन। उससे पहले टेलीग्राम से जुड़ जाइए, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। देख लेते हैं क्या रहेंगे मेरे ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो जैसा कि आप देख सकते हो, आप जो इंटरफेस देख रहे हो, जो आप ये ऐप देख रहे हो, वो देख रहे हो आप fan to play. Fan to play पे अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, बहुत अच्छा ऐप है, डाउनलोड कर लीजिएगा। बीस हज़ार रुपये का गिव अवे यहाँ पर चल रहा है, जैसे ही आप डाउनलोड करोगे आपके सामने शो हो जाएगा बीस हज़ार रुपये का गिव अवे। साथ ही साथ पहले डिपॉजिट पर आज दो सौ दो सौ परसेंट बोनस ऑफर भी यहाँ पर चल रहा है। तो बहुत अच्छा ऐप है फैन टू प्ले, जरूर से डाउनलोड कीजिए। यहाँ पर friends hundred percent bonus league भी चलती रहती है, साथ ही साथ पच्चीस परसेंट बोनस आप ग्रैंड लीग में यूज़ भी कर सकते हो। तो डाउनलोड करते हो बोनस भी आपको मिलता है, तो आप बोनस से भी अच्छा खासा खेल सकते हो, फ्री में भी आप यहाँ पर खेल सकते हो। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो जरूर से खेलिएगा, जरूर से डाउनलोड कीजिएगा। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं ओनली टीम की कॉम्बिनेशन बताऊंगा। तो पहले जो कॉम्बिनेशन रहेगा मेरी टीम का कुछ इस प्रकार रहेगा। हालांकि ये कॉम्बिनेशन आप स्मॉल लीग में भी लगा सकते हो। मयंक अग्रवाल, शुभमन गिल, शिखर धवन, फिर हार्दिक पांड्या, लिविंगस्टोन। तो यहाँ तक हमारी टीम परफेक्ट है। ध्यान रखना बल्लेबाजी सेक्शन में कोई ज़्यादा ऑप्शन हमारे पास नहीं है, तो बल्लेबाजी से ऑप्शन हमारा लगभग सेम रहेगा। हालांकि आप किसी दूसरे ऐप में खेल रहे हो या फिर किसी दूसरे में खेल रहे हो जहाँ पर आप जो प्लेयर होते हैं चेंज होते हैं काफ़ी बार लाइनअप में, तो वो आप चेंज कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर ये फिक्स रहेंगे क्योंकि इनके अलावा मुझे कोई खास ऑप्शन नज़र नहीं आया। हालांकि डेविड मिलर जरूर है। फिर आप देखोगे राहुल चाहर को मैंने लिया है, रबाडा को मैंने लिया है, फिर मोहम्मद शमी, राशिद खान और लोकी फर्ग्यूसन। तो फ्रेंड तीनों ही मेन गेंद गेंदबाज इस टीम के आगे। हार्दिक पंड्या फोर्थ गेंदबाज है, फिर राहुल चाहर, रबाडा और लिविंगस्टोन तीनों ही मेन गेंदबाज इस टीम के आगे। और बल्लेबाजी भी मेरी बहुत अच्छी नजर आती है। तो ये टीम आप इस ग्रैंड लीग के साथ साथ स्मॉल लीग में भी लगा सकते हो। पांच कॉम्बिनेशन में बनाऊँ बताऊंगा, पांच कॉम्बिनेशन की आप बीस कॉम्बिनेशन बीस टीम में बना सकते हो, only captain vice captain change करके। कैसे, मतलब ये है कहने का कि एक टीम में आप जैसा कि लोकी फर्ग्यूसन को कैप्टन कर दो, एक टीम में मोहम्मद शमी को, एक टीम में आप रबाडा को कर दो, एक टीम में राहुल चाहर को, एक टीम में आप शिखर धवन को कर दो, एक टीम में आप शुभमन गिल को। तो इस तरह से भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करके टीम बना सकते हो। टीम सेम रहने देनी, only captain vice captain change करनी। और स्मॉल लीग के लिए जो मिनी ग्रैंड लीग होती है उसमें ज़्यादा चांसेस रहते हैं जीतने के।
सेकंड जो कॉम्बिनेशन मेरा बनता है, सेकंड कॉम्बिनेशन भी आप देख लीजिए, इसमें मैंने जॉनी बेयरस्टो को लिया। आप फ्रेंड्स ध्यान रखना, जॉनी बेयरस्टो नहीं खेलेंगे तो भानुका राजापक्षा को हम अपनी टीम में यहाँ पर ले सकते हैं। फिर डेविड मिलर, शिखर धवन, शुभमन गिल, यहाँ पर मयंक अग्रवाल का ऑप्शन ले सकते हो। फिर लिविंग स्टोन है, हार्दिक पांड्या, अर्शदीप सिंह, रबाड़ा, राहुल चाहर, मोहम्मद शमी और राशिद खान। तो ये कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा नजर आता है, इस कॉम्बिनेशन के साथ भी आप जा सकते हो। तीसरे कॉम्बिनेशन की मैं बात करूँ तो तीसरा जो मेरा कॉम्बिनेशन है कुछ इस प्रकार नजर आएगा। Matthew Wade, Jonny Bairstow, Jonny Bairstow नहीं खेलेंगे तो भानुका राजापक्षा, राजापक्षा खेलेंगे तो चेंज कर लेंगे। मयंक अग्रवाल, शुभमन गिल, शिखर धवन को मैंने लिया है, हार्दिक पंड्या, लिविंगस्टोन मेरी टीम में आ गए, रबाडा, लोकी फर्ग्यूसन, मोहम्मद शमी और राशिद खान। तो चारों ही मेन गेंदबाज इस टीम के और इस टीम के मैंने दो गेंदबाज लिए। तो ये कॉम्बिनेशन भी मुझे एक अच्छा कॉम्बिनेशन नजर आता है। फोर्थ कॉम्बिनेशन की बात करूँ तो फोर्थ जो मेरा कॉम्बिनेशन है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा। इसमें लिविंगस्टोन, अर्शदीप सिंह, राहुल चार और रबाडा चार गेंदबाज आ गए। हार्दिक पंड्या बल्लेबाजी से भी कंट्रीब्यूट करते हैं, इसीलिए मैंने इनको अपनी टीम में रखा और गेंदबाजी ये चार ओवर पूरे कर रहे हैं। फिर राशिद खान कहीं ना कहीं एक विकेट तो निकाल ही देते हैं। डेविड मिलर, शिखर धवन, मयंक अग्रवाल, यहाँ पर आप चाहें तो शुभमन गिल को ले सकते हो। फिर जॉनी बेयरस्टो और मैथ्यू वेड, तो ये कॉम्बिनेशन भी मुझे परफेक्ट नजर आता है। फिफ्थ कॉम्बिनेशन की मैं बात करूँ तो थोड़ा सा आपको हटके नजर आएगा मेरा फिफ्थ कॉम्बिनेशन। इसमें आपको क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे, बल्लेबाजी मेरी सेम रहेगी, शिखर धवन, मयंक अग्रवाल और शुभमन गिल। मैथ्यू वेड की जगह आप यहाँ पर आपके पास जो ऑप्शन है जॉनी बेयरस्टो खेलते हो तो जॉनी बेयरस्टो, वरना भानुका राजापक्षा। फिर विजय शंकर को मैंने लिया है, Livingstone, Hardik Pandya, Odean Smith. Friends अगर ओडेन स्मिथ इस मैच में नहीं खेलते तो इनकी जगह आप जॉनी बेयरस्टो या फिर भानुका राजापक्षा जो भी खेलते हैं उन्हें आप ले सकते हो, या रबाडा का भी ऑप्शन है, राहुल चार का भी ऑप्शन है, टॉस के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। लोकी फर्ग्यूसन, राशिद खान और मोहम्मद शमी को मैंने लिया। इस टीम में मैंने दो बड़े रिस्क लिए हैं, एक तो लिया है विजय शंकर, क्योंकि काफ़ी बार आईपीएल में ऐसा भी होता है जिस पर लोगों की नज़र नहीं होती वो ही चल जाता है, तो इन दोनों पर लोगों की नज़रें नहीं होगी विजय शंकर और ओडेन स्मिथ पर। अगर जी खेलते हैं तो मैच को एक तरफा कर सकते हैं, इस बात को भी आपको ध्यान में रखकर चलना है। फ्रेंड्स फाइनल अपडेट जो होगी वो मैं आपको टेलीग्राम पर दूंगा। फ्रेंड्स आप जो वीडियो देख रहे हो हमारे बैकअप चैनल पर देख रहे हो, हमारा ऑफिशियल चैनल Money Guruji के नाम से। और फ्रेंड्स फिर से याद दिला दूँ, विजन फैन टू प्ले ऐप जरूर से डाउनलोड कीजिए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी और टेलीग्राम की लिंक भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। Thank you very much.